Hello friends, welcome back to Parcham classes. This is Piyush, your English mentor. Color idioms की सीरीज में हम कवर कर रहे हैं 30 most important idioms को। 20 idioms हमने ऑलरेडी कवर कर लिए हैं। आज की इस क्लास में हम कवर करेंगे 10 और most important color idioms को, राइट। ये वाले idioms आपके एग्जाम ओरिएंटेड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, इसलिए इसमें से किसी भी क्लास को आप मिस मत करिएगा। साथ ही अगर इन क्लासेस की फ्री पीडीएफ्स आपको चाहिए, आप जा सकते हो टेलीग्राम पे, वहां पे आप डाउनलोड कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट में। साथ ही अगर आपको स्टडी मटेरियल्स में कुछ भी इश्यू है, आप जा सकते हो parcham classes के ऑफिशियल ऐप पे, वहां पे आपको फ्री मटेरियल्स वाले सेक्शन में सारी क्लासेस के फ्री पीडीएफ्स और साथ ही द हिंदू न्यूज़पेपर की 10 वोकैबुलरी डेली बेसिस पे मिल जाएगी। सो, वहां पे जाके आप सारी चीजों को कलेक्ट करके अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा स्ट्रेंथ दे सकते हो। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं कौन से 10 idioms ऐसे हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट की लिस्ट में अभी तक बचे हुए हैं। Let's cover it out. पहला इडियम आज जो हमें कवर करना है, this is in black and white. जब मैंने आपको ब्लैक एंड व्हाइट पढ़ाया था, सो आई टोल्ड यू कि एक दूसरा इडियम भी होता है जिसको इन ब्लैक एंड व्हाइट भी बोलते हैं। ब्लैक एंड व्हाइट का मतलब हमने क्या सीखा था, जो एकदम क्लियर होता है, राइट। अब आ रहा है in black and white. In black and white का मीनिंग बिल्कुल चेंज है। हमने सीखा था अगर यहां से इन हट जाता है, ये ब्लैक एंड व्हाइट का मतलब हो जाता है क्लियर होना, ठीक है। लेकिन अगर ये इन ब्लैक एंड व्हाइट है, आज डिस्कस करते हैं what is in black and white. देखो यहां पे ध्यान से, ब्लैक एंड व्हाइट हमेशा बोला जाता है किसी भी चीज को लिखित में देना, या फिर अगर किसी चीज को हम लिख के देना चाहते हैं, सो मैं कह सकता हूं this is in black and white. अगर आप अपने प्रिंसिपल से बोल रहे हो जाके कि सर मुझे परमिशन चाहिए, प्रिंसिपल ने बोला get me this in black and white, इसका मतलब क्या है, मुझे एप्लीकेशन के फॉर्म में या फिर इस चीज को लिख के दो। समझ आ गया आपको? So in black and white ऐसे यूज होता है। इसमें व्हाइट रेफर करता है इस पेपर को, यानी कि बैकग्राउंड को, और जो ब्लैक कलर है वो इस इंक को रेफर करता है। तो व्हाइट कलर का जो पेपर है वो व्हाइट बना रहा है और ब्लैक कलर की जो इंक है वो इसको क्या बना रही है, व्हाइट। मतलब व्हाइट कलर का जो बैकग्राउंड है इसको व्हाइट को फुलफिल कर रहा है। So if something is in black and white that is in written form, या फिर लिखित रूप से वो चीज दिया गया है। ध्यान रहे इसका मीनिंग हो जाएगा इन रिटन या फिर लिखित, जिसको हिंदी में हम कहते हैं, right. So if it is black and white that is clear, लेकिन if it is in black and white इसका मतलब क्या है, कोई भी चीज जो लिख के दी गई है, ठीक है बात। चलिए नेक्स्ट आता है नंबर 22, that is brown study. अब ये स्पेसिफिकली ब्राउन कलर का ही क्यों होगा? देखो अगर आप इस इमेज को रेफर करो, देखो ध्यान से, ये आदमी कह रहा है वो पुराने दिन।
अब यहाँ पे ये आदमी जो है ये कुछ रिकॉल कर रहा है, ये आदमी एक्चुअली में नहीं है, ये एक्चुअली में जो रिकॉल कर रहा है वो आदमी ये है। ये आदमी सपोज आज की डेट ले लेते हैं और ये जो रिकॉल कर रहा है ये कर रहा है 10 साल पहले की बात। तो जब भी हम कुछ पुराना रिकॉल करते हैं वो चीज हमारे दिमाग में बिल्कुल धुंधली सी इमेज बना के लाता है। वो धुंधली सी इमेज को कुछ ब्राउनिश कलर में आप यहाँ पे देख सकते हो। सपोज आज ये आदमी बहुत सक्सेसफुल हो गया, वो याद कर रहा है मेरे पुराने दिन कैसे रहा करते थे जब मैं बहुत बुरी हालत में रहा करता था, है ना। तो जब भी आप कुछ पुराना रिकॉल करते हो, पुराने दिन उदासी के या पुराने बुरे दिन जब आप रिकॉल करते हो, उसको बोलते हैं ब्राउन स्टडी करना। यहाँ पे ब्राउन वर्ड क्यों है, आई होप समझ आ गया होगा। ब्राउन इसलिए क्योंकि जो भी आप सोच रहे होते हो उसका धुंधला धुंधला वर्जन आता है जो हम कुछ ब्राउनिश शेड में देख सकते हैं यहाँ पे, इसीलिए ब्राउन स्टडीज को बोला गया है। ठीक है, अगर मीनिंग की बात करेंगे तो ये बोलता है deep serious absorption in thought. अगर आप किसी गहरे ख्यालों में खो गए हो, नॉस्टैल्जिया भी जिसको बोलते हैं, किसी गहरे ख्याल में आप खो गए हो, पुरानी टाइम की बात में आप खो गए हो, उसको बोलते हैं ब्राउन स्टडी। हिंदी में कहा जाता है गहरी सोच में विलीन या फिर खो जाने को इसको बोलते हैं। So if it is brown study, आप किसी पुराने थॉट में खो गए हो या गुम हो गए हो, इसको ब्राउन स्टडी आप कह सकते हो। याद रहेगा, ब्राउन रेफर क्या कर रहा है, कोई ऐसी पुरानी चीज या पुरानी इमेज जो बहुत धुंधली पड़ गई है। क्लियर? चलो नेक्स्ट पे आते हैं नंबर 23 पे। ये बोल रहा है ग्रीन। जरा ध्यान रखिएगा, ग्रीन वर्ड जो होता है, अगर आपके भाई बहन या फिर कोई भी ऐसा जिसको आप जानते हो वो मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता हो, तो आपने सुना होगा उनकी ग्रीन टीम होती है, ग्रीन टीम होती है, है ना। ग्रीन टीम में क्या होता है, ऐसे लोगों को रखते हैं जो फ्रेशर्स होते हैं, जो फ्रेशर्स होते हैं मतलब जिनको कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं होता है, उनको किस टीम में रखते हैं, ग्रीन टीम में रखते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? ग्रीन का मतलब होता है इनएक्सपीरियंस्ड या फिर जो एकदम फ्रेशर है, जिसको कोई अनुभव नहीं है, उसको क्या बोला जाता है, ग्रीन बोला जाता है। तो अगर आपने किसी को कहा यू आर ग्रीन, इसका मतलब है आपको एक्सपीरियंस बिल्कुल भी नहीं है। समझ गए आप? जिसको एक्सपीरियंस बिल्कुल ना हो उसको आप क्या बुला सकते हैं, ग्रीन बुला सकते हैं। किसी भी फील्ड में ग्रीन हो सकता है। जैसे मान लीजिए कोई ऐसा आदमी है जिसको कभी, जिसने कभी शू पॉलिश नहीं किया है और वो शू पॉलिश कैसे कर रहा है, गंदे शूज पे भी ब्रश मारने लगा, गंदे शूज पे पॉलिश लगा दी। अब आप क्या बोलोगे, you are green in doing this, मतलब अभी आप इसमें इनएक्सपीरियंस्ड हो, पहले आप ब्रश से जूते को झाड़ोगे देन आप पॉलिश लगाओगे, है ना। This is what experience is. तो ग्रीन कौन हो जाएगा, जिसको किसी चीज का एक्सपीरियंस ना हो। क्लियर? चलो मीनिंग देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये एक लड़की है, अब कुकिंग करने तो ये आ गई और लिखा है यहाँ पे पापा की परी है, शायद ये पापा की परी, और हेल्प चाहिए इसको, कुकिंग करने आ गई, सारी चीजें भी हैं, एप्रन भी पहन लिया, कढ़ाई सिर पे ओढ़ ली है, जस्ट बिकॉज कैप नहीं पहनी थी, कढ़ाई सिर पे ओढ़ ली जस्ट बिकॉज कुछ बना नहीं रही है एंड शी नीड्स हेल्प। तो शायद ये ग्रीन है इस चीज में, इनएक्सपीरियंस्ड है, इसलिए इसको हम ग्रीन कह के बुला सकते हैं, राइट। देखो यहाँ पे मीनिंग में क्या आ जा रहा है, इनएक्सपीरियंस्ड या फिर नोवाइस जिसको बोलते हैं हिंदी में, दिस इज अनुभवहीन। इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड और भी है जिसको बोलते हैं न्यूबी।
नोवाइस का एक सिनोनिम भी है जिसको बोलते हैं न्यूबी। न्यूबी का मतलब भी होता है जो नौसिखिया होता है या फिर जो इनएक्सपीरियंस्ड होता है, जिसको कुछ नहीं आता है, उसको आप इनएक्सपीरियंस, नोवाइस या फिर न्यूबी कह सकते हो, राइट। तो इनको फिलहाल अभी सीखने की जरूरत पड़ रही है, इसलिए शी इज ग्रीन। फाइन। चलो नंबर ट्वेंटी फोर्थ पे आते हैं। Grass is greener on the other side. कैसे देखेंगे इसको? जरा यहाँ पे एक फनी सा इमेज है, देखिए। यहाँ पे एक गाय इतनी दुष्ट है, इसके आसपास जो घास है शायद इसको ये लग रहा है कि ये नकली घास है, मेरे मालिक ने नकली घास लगाई है, लेकिन इस फेंस के उस तरफ जो घास है ये इसको बहुत बढ़िया लग रही है। तो ये कह रही है वाह क्या स्वाद है। अब यहाँ की घास खाएगी तो शायद स्वाद नहीं आएगा, तो ये यहाँ की घास खा रही है। आप समझ रहे हो इसका मतलब क्या है? जो अपने पास की चीज है, मतलब जो फेंस के इस साइड चीज है जहां पे कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, वहां पे इनको नहीं चाहिए। ये फेंस को कूद के इधर आके घास खाना चाहती हैं, मतलब अपने पास जो चीज है वो पसंद नहीं आ रही है, दूसरी चीज या जो अपने पास नहीं है वो पसंद आना, है ना। तो ये रेफरेंस निकलता है grass is greener on the other side. इनको लग रहा है शायद घास उस तरफ की ज्यादा अच्छी है, इधर की बेकार है, जबकि फील्ड तो पूरी एक ही है। चलिए मीनिंग आ जाएगा इसका, to think others are in better position. जैसे हिंदी में बहुत कॉमन कहावत है, दूर के ढोल सुहावने होते हैं, right. So when you think कि बाकी लोगों के पास या किसी और के पास जो चीज है वो ज्यादा अच्छी है एज कंपेयर टू जो आपके पास चीज है उससे, तो उसको बोलते हैं grass is greener on the other side. Hindi में इसको दूर के ढोल सुहावने बोला जाता है। मम्मी लोगों से आपने सुना होगा ना, कई बार वो ताने मारते हुए भी ऐसे बोलती हैं कि दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, जब ऐसा हो जाएगा तो नहीं लगेगा। मान लो आपने कंप्यूटर की फरमाइश की कि अगर कंप्यूटर होता तो ऐसा होता वैसा होता, मैं ये करता। मम्मी ने बोला दूर के ढोल सुहावने लगते हैं, अपने पास आ जाएगा तो यूज भी नहीं करोगे। तो ऐसे रेफरेंसेस में it is grass is greener on the other side. Clear? चलो let's move to the next one. Number 25 कह रहा है मेन इन ब्लू। अभी हमने व्हाइट कॉलर भी सीखा था, हमने सीखा था ब्लू कॉलर क्या होता है। Now what is men in blue? अब आदमी ब्लू कलर में है तो क्या हो जाएगा? देखो ऐसे स्ट्रिक्ट पुलिस वालों को हम मेन इन ब्लू बोलते हैं, जो अगर आपको पकड़ ले, मतलब अगर आपको उन्होंने चालान काटने के कॉन्टेक्स्ट से पकड़ लिया तो वो छोड़ेंगे नहीं डेफिनेटली, है ना। बहुत सारे शहरों में ऐसे पुलिस वाले घूम रहे होते हैं। इनको देखिए जरा भाई साहब को, ये लिस्ट ऑफ थीव्स निकाल रहे हैं। सो मेन इन ब्लू हमेशा किसको बोला जाता है? कॉप्स को या पुलिस वालों को मेन इन ब्लू बोलते हैं। सो पुलिस मैन या हिंदी में जिसको पुलिस वाले बोलते हैं, इसके लिए ईडियम भी होता है, this is men in blue. ठीक है, ये यूनिवर्सल ईडियम है, मतलब हमेशा आप हर जगह यूज कर सकते हो, इररिस्पेक्टिव कि आपके शहर या आपके देश में कैसा, आ, कलर का वर्दी इनको अलॉटेड है। If it is men in blue it is about a policeman. जैसे कॉप्स हम जनरली बोलते हैं पुलिस वालों को, कॉप्स थोड़ा सा स्लैंग होता है बट नहीं यूज करना चाहिए। वैसे ही मेन इन ब्लू किसके लिए यूज करते हैं? पुलिस वालों के लिए। So if you address somebody as a man in blue, कौन है वो? पुलिस वाला है। ठीक है, चलो हमारे यहाँ खाकी वर्दी होती है, but still it's not men in khaki, it's men in blue, मतलब पुलिस वाले लोग। फाइन।
चलिए नंबर 26 पे अगर हम आए, दिस इज ब्लैक मार्केट। अच्छा, काला बाजारी किसको बोलेंगे? अगर वो काला बाजारी होगी यानी कि कुछ ऐसी चीज बिक रही होगी जो लीगल नहीं है, कुछ इलीगल बिक रहा होगा। आपने सुना है टैक्सीडर्मी के बारे में? टैक्सीडर्मी क्या होता है? ऐसा चीज जो स्किन को निकाल के बनाया जा रहा है, जैसे क्रोकोडाइल की स्किन से कुछ बनाया, शेर की स्किन से कुछ बनाया, ऐसी चीजें जो बनाते हैं उनको क्या बोलते हैं? टैक्सीडर्मी के प्रोडक्ट्स बोलते हैं। टैक्सीडर्मी का मतलब होता है स्किन से या लेदर से कोई चीज को बनाना। अब यहाँ पे आप देख रहे हो इस मार्केट में कई सारी ऐसी चीजें रखी हैं जो काफी एंटीक हैं, तो इनका जो बाजार होता है इनको क्या बोलते हैं? Black market. कौन सा मार्केट है ये? ब्लैक। क्यों ऐसा है? क्योंकि यहाँ पे ऐसी चीजें बिक रही हैं जो शायद इलीगल हैं। तो ब्लैक मार्केट ऐसी जगह को बोलोगे जहाँ पे क्या चीजें बिकती हैं जो लीगली अलाउड नहीं है, मतलब इलीगल सामान बेचने वाला जो मार्केट होगा that would be termed as black market. Hope this is clear. तो काला बाजारी या फिर ब्लैक मार्केट इन चीजों को बोलते हैं। Business of buying illegal things, यहाँ पे इलीगल के बाद में क्या है बेटा? थिंग्स है, इस इमेज से हाइड हो गया है। बिजनेस ऑफ बाइंग और सेलिंग इलीगल थिंग्स, इसको बोलते हैं काला बाजारी। क्लियर है बात, समझ आ रहा है? मतलब ब्लैक जो वर्ड है ये क्या कर रहा है, जनरली चीजों को नेगेटिव बना रहा है, अभी तक आपने देखा होगा। सो ब्लैक मार्केट का मतलब है नेगेटिव मार्केट, मतलब जहाँ नेगेटिव काम किए जा रहे हैं या फिर इलीगल काम किए जा रहे हैं, इससे भी आप ध्यान रख सकते हो। If a place is a black market, वहाँ पे हमेशा इलीगल चीजों की सेलिंग हो रही है। सो बिजनेस ऑफ बाइंग और it can be selling illegal things और गुड्स, काला बाजारी जिसको हिंदी में कहा जाता है। ठीक है, नंबर 27 पे आते हैं। This is silver screen. Silver screen कह के आप किसको बुलाते हैं हमेशा? बॉलीवुड या फिल्म इंडस्ट्री को बोलते हैं सिल्वर स्क्रीन पे। तो कोई चीज जब पहली बार लॉन्च होती है तो बोलता है सिल्वर स्क्रीन पे आ गई, मतलब पहली बार थिएटर में या सिल्वर स्क्रीन पे आने का मतलब क्या होता है? फिल्म इंडस्ट्री में लॉन्च हो जाना या फिर आ जाना। तो सिल्वर स्क्रीन को रेफर करने के लिए हमारे पास में ये एक स्क्रीन भी है। यहाँ पे जैसे मान लो सेंसेक्स बोर्ड, सॉरी, यहाँ पे क्या कर रहा है, सेंसर बोर्ड सबसे पहली बार मूवी देख रहा है, तो ये सिल्वर कलर का होता है स्क्रीन। जनरली डिस्क्रिप्शन की अगर हम बात करें, ये स्क्रीन सिल्वर कलर का अपीयर होता है, इसीलिए इस स्क्रीन को या फिर इस इंडस्ट्री को क्या कह के बुलाते हैं? सिल्वर स्क्रीन कह के बुलाते हैं। Meaning would be cinema industry या फिर फिल्म इंडस्ट्री जिसको कहते हैं। So cinema is termed as what? Silver screen. ध्यान रखेंगे, if the screen is of silver colour that would be referring cinema industry. Hindi में जिसको सिनेमा जनरली कहते हैं, सनीमा भी कहते हैं गाँव वगैरह में, इट्स सिनेमा इन हिंदी। ठीक है, सो ध्यान रखेंगे, if it is silver screen that is a cinema industry, cinema और, uh, म्यूजिक इंडस्ट्री, uh, और, और इट्स अ मूवी इंडस्ट्री। ठीक है, नंबर 28 पे आएँगे तो this is wave a white flag. ये बहुत कॉमन है। अगर किसी ने व्हाइट झंडा दिखाया है मतलब क्या चाहता है वो? वो सरेंडर करना चाहता है। सिंपल होगा, बचपन से आप मूवीज देखते आ रहे होंगे जिसमें ये चीज यूज करी जाती है। अगर किसी ने व्हाइट फ्लैग दिखा दिया मतलब वो अपने आप को सरेंडर करना चाहता है, अब वो और नहीं लड़ेगा। सी, सीधी सी बात है, सिंपल सा है ये। सिक्स क्लास से आप पढ़ते आ रहे होगे ये सारी चीजें, सेवन्थ क्लास से आप सुनते आ रहे होगे।
आई सरेंडर बोल रहा है और ये व्हाइट फ्लैग को वेव कर रहा है, इसका मतलब क्या है? ये भाई साहब सरेंडर करना चाहते हैं और इनका स्वैग कम नहीं हो रहा है, इनके मुंह में सिगरेट अभी भी है, तो ultimately is trying to surrender, इसलिए ये वेव कर रहे हैं। कौन सा फ्लैग? ये व्हाइट फ्लैग वेव कर रहे हैं। तो व्हाइट फ्लैग को सिग्निफिकेंस माना जाता है जब हम कभी भी सरेंडर करना चाहते हैं किसी भी चीज से, राइट। जैसे कोई आदमी प्रिपेयर कर रहा है छह सालों से और वो प्रिपेयर करने के ड्यूरेशन में क्या करता है, दिन भर घूमता रहता है, बिल्कुल पढ़ाई नहीं करता। लेकिन छह साल के बाद जब सिलेक्शन नहीं हुआ तो उसने क्या बोला, I wave a white flag. तो एक्चुअली में वो क्या कर रहा है, प्रिपरेशन को छोड़ रहा है, अब आगे वो कंटिन्यू नहीं करेगा। तो अल्टीमेटली करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर छह साल से सीरियसली नहीं पढ़ा है तो अब तो पढ़ाई शुरू हो भी नहीं पाएगी, राइट। चलो मीनिंग देखते हैं। When you wave a white flag you accept the defeat. और इसका भी हम एक और इडियम ले सकते, इसका एक और मीनिंग होता है जिसको कॉमनली बोलते हैं सरेंडर। सरेंडर करना या टू एक्सेप्ट द डिफीट होता है वेव अ व्हाइट फ्लैग का मीनिंग। हिंदी में जिसको बोलते हैं हार मान लेना, है ना, जैसा भी है उस कंडीशन में छोड़ देना, हार मान लेना कि अब मैं और नहीं लड़ सकता। This is what we term as wave a white flag, याद रहेगा। चलिए आगे आते हैं नंबर 29 पे। ये बोल रहा है सी पिंक एलिफेंट्स। अब ऐसा भी होता है क्या, पिंक एलिफेंट भी होते हैं क्या? मैंने तो सिर्फ सुना था कि ब्लैक एलिफेंट्स होते हैं, ग्रेइश, डार्क ग्रेइश एलिफेंट्स होते हैं, और साथ में कभी कभार व्हाइट एलिफेंट्स के बारे में भी सुना था। मतलब व्हाइट एलिफेंट्स उन चीजों को बोलते थे जो चीज बहुत रेयर होती हो, बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होती हो, लेकिन बिल्कुल यूजलेस होती हो, उनको व्हाइट एलिफेंट्स बोलते थे। अब ये पिंक एलिफेंट्स कहां से आ गए? अब ये मत कहिएगा कि please pink elephants basically girls के, अ, एलिफेंट्स होते हैं और ब्लू एलिफेंट्स बॉयज के एलिफेंट्स होते हैं, ये लॉजिक यहां नहीं लगना चाहिए। सो एक्चुअली में व्हाट इज पिंक एलिफेंट्स, जरा ध्यान से देखिए। ये भाई साहब हैं यहाँ पे, जरा सा ये आउट हो गया, ये, ये भाई साहब है, ये इन्होंने देखा पिंक एलिफेंट और ये बोल रहे हैं ऐसा कैसे हो सकता है, ये हाथी पिंक कलर का कैसे हो गया? तो इसको हम कैसे रिलेट कर लें? मतलब पिंक एलिफेंट ऐसी चीज है जो एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं करती है, है ना, कभी भी एग्जिस्ट नहीं कर सकती और ना अभी तक करती है। आगे का मैं नहीं बोल सकता कि कुछ भी जेनेटिक्स में हो जाए, फिलहाल pink elephant is nothing. So when you see pink elephants तो क्या हो गया है, आपको हेल्यूसिनेशंस हो गए हैं, मतलब आपको भ्रम हो गया है कि मैंने ये चीज देखी है या ये चीज की हुई है, है ना। तो when you see pink elephants actually में क्या हुआ है, आपको हेल्यूसिनेशंस हो गए हैं, या फिर यूटोपिया। यूटोपिया का मतलब होता है ऐसी चीज दिखना या ऐसी ची-, ऐसी बात करना जो एक्चुअली में या रियल वर्ल्ड में पॉसिबल नहीं है। So when you see pink elephants, आप क्या देख रहे हो, ऐसी चीज के बारे में बात करना चाहते हो या ऐसी चीजें आपको लग रही हैं जो एक्चुअली में होती नहीं है, उनका सिर्फ भ्रम है। So if you see pink elephants, actually में आप भ्रमित हो या फिर यू आर इन हेल्यूसिनेशंस या यू आर ड्रीमिंग ऑफ यूटोपिया। जो परफेक्ट वर्ल्ड की बात होती है या फिर जो इमेजिनरी वर्ल्ड होता है उसको यूटोपिया कहते हैं, ध्यान रखिएगा। So when you see pink elephants, आप हेलुसिनेशंस में हो, रियल वर्ल्ड में आप नहीं जी रहे हो, है ना। तो हवाई बातें हो रही हैं, सिर्फ रियल वर्ल्ड की बात नहीं हो रही है, ध्यान रखें। सो यहाँ पे पिंक जो है ये एक्चुअली में किसी रियल चीज को सिग्निफाई नहीं कर रहा है। नंबर थर्टीएथ पे इस सीरीज का लास्ट इडियम होगा all that glitters is not gold. बहुत सिंपल है, बचपन से आप पढ़ते आ रहे हो। यहाँ पे गोल्ड कलर की बात हुई है, देखो यहाँ पे कैसे फ्रॉड हो रहा है, ये पत्थर बनाए जा रहे हैं गोल्ड के। कैसे बनाया जा रहा है, एक कोई ऐसा पेंट लगा रहे हैं जिसके बाद में पेंट उछड़ेगा तो नहीं, लेकिन फिर भी लोग क्या समझेंगे कि ये पत्थर है, ये, ये क्या है, गोल्ड का पत्थर है या गोल्ड है ये। अब यहाँ पे क्या है, जो दिमागदार होगा वो क्या करेगा, पत्थर को तोड़ेगा और देख लेगा। तो अल्टीमेटली जो भी चीज चमक रही है वो जरूरी नहीं है कि वैसी हो जैसी उसको दिखाने का कोशिश हो रहा है। Meaning is attractive things are not always valuable. जो चीज अट्रैक्ट कर रही है जरूरी नहीं कि हमेशा उसका वैल्यू हो। अब वही वाला पत्थर आप ले जाके अगर सोने की दुकान पे बेचोगे तो क्या उतना पैसा मिलेगा? सोनार तुरंत पहचान जाएगा कि अल्टीमेटली वो कुछ भी नहीं है, ऐसा सिर्फ पेंट हुआ है। सो, ये कहना ये चाहता है कि कोई चीज ऐसी जो अट्रैक्ट कर रही है, जो हमेशा अट्रैक्टिव लग रही है, जरूरी नहीं कि वो हमेशा उतना वैल्यू हो उसका, वो चीज बेकार भी हो सकती है, राइट। सो इसलिए ट्रैप में मत फंसें और किसी भी बुक को कवर के बेसिस पर जज ना करें, ये भी बात कहनी चाह रहा है ये। नेक्स्ट इसका हिंदी मीनिंग देखेंगे तो हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती। हिंदी का बहुत पॉपुलर कहावत है ये, हर चमकती चीज सोना नहीं होती। अगेन आप मम्मी लोग से ये चीज को सीख सकते हैं, right. So all that glitters is not gold, इसका मतलब क्या है, अट्रैक्टिव थिंग्स जो होती है वो हमेशा वैसी नहीं होती है जैसी वो दिख रही होती हैं। सो इसीलिए बी अवेयर, थोड़ा सा इंटेलिजेंट बनिए इन चीजों में। चलिए, सो ये थर्टी जो idioms हमें करने थे कलर बेस्ड, ये कवर हो चुके हैं। सो आई होप आपको ये सारे समझ आए होंगे। अगर समझ आए हैं तो show us through a like. Next class में मिलेंगे with some interesting things. Thank you.